Hi everyone, welcome to Navneet IAS Academy. So हम यहाँ पे जो क्लास सेवन की NCERT है हिस्ट्री की, राइट, उस कोर्स को कर रहे हैं, राइट। इसे हमने यहाँ पे स्टार्ट किया था अपनी प्रीवियस वीडियोस में। इसके अराउंड जो है फाइव चैप्टर्स हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं and today we are going to start the chapter number six, right. तो हम यहाँ पे बात कर रहे थे about the medieval history, right. तो हमारी जो मध्यकालीन हिस्ट्री है उसके बारे में हम यहाँ पे इस बुक में कवर कर रहे हैं, our past part two. And class six की जो NCERT है उसमें हमने जो है हमारी एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में कवर किया है। तो उसको अगर आपको जो है कवर करना है क्लास सिक्स की जो NCERT है, क्योंकि जो है पूरे जो चैप्टर्स उसके वो कंप्लीट हो चुके हैं एंड उसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है दे रखा है, डायरेक्टली वहाँ पे जो है आप जाके उसे जो है आप देख सकते हो, राइट। उस कोर्स को जो है आप कंप्लीट कर सकते हो। सो, uh, हमने यहाँ पे जो है फिफ्थ चैप्टर तक जो है कंप्लीट कर लिया है। हमने यहाँ पे जो जितने भी uh, मुगल रूलर्स थे उनके बारे में पढ़ा था, उनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में पढ़ा था एंड देन उसके बाद में दिल्ली सल्तनत के बारे में भी हमने जो है यहाँ पे पढ़ा था। एंड इन रूलर्स के द्वारा जो है आर्किटेक्चर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया गया था, तो उस आर्किटेक्चर के बारे में भी हमने जो है चैप्टर नंबर फाइव में कवर किया था कि जो है काफ़ी सारे जो बिल्डिंग्स होती हैं वो इनके द्वारा बनाई गई थी, टेम्पल्स जो हैं वो इनके द्वारा बनाए गए थे, क्यों बनाए गए थे, क्या रीज़न था, इन सब चीज़ों के बारे में हमने यहाँ पे कवर किया था। So today we are going to start the chapter number six. तो इसमें अब हम यहाँ पे कुछ जो TRADERS हैं, राइट, उनके बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे, या फिर कुछ CRAFTSPERSONS हैं उनके बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे, या फिर कुछ इंपॉर्टेंट TOWNS थे, राइट, जो कि यहाँ पे इमर्ज होते, जैसे कि कुछ administrative towns हो गए, templetowns हो गए, राइट। इन सब चीज़ों के बारे में हम जो है चैप्टर नंबर सिक्स में कवर करेंगे, right. So this is the Telegram channel link and इस पे आपको जो है डेली लेक्चर्स की जो pdf है वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगी and the Hindu and Indian Express की daily news articles to read जो होते हैं, राइट, उसकी भी इंफॉर्मेशन जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगी। एंड इसका जो लिंक है वो भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, डायरेक्टली वहां पे जाके आप इसे फॉलो कर सकते हो। Okay, so now let's start the chapter number six, that is the towns, traders and craft person. तो ये जो है नेम है इस चैप्टर का। हम यहाँ पे इम्पोर्टेंट TOWNS के बारे में पढ़ेंगे जो कि मिडीवल पीरियड में हमें जो है किस टाइप के TOWNS देखने को मिलते थे, इम्पोर्टेंट TRADERS जो हैं किस तरह का ट्रेड यहाँ पे हुआ करता था, या फिर जो CRAFTSPERSONS हैं उनके बारे में भी हम यहाँ पे पढ़ेंगे।
सो, uh, सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है डैट कि अगर कोई एक ट्रैवलर जो है वो किसी पर्टिकुलर मिडीवियल टाउन को जो अगर विजिट करता है तो उसे जो है उस टाउन में क्या क्या चीज़ें मिलेंगी। तो इसका आंसर जो है वो इस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है कि that what kind of town it was, कि जिस टाउन को वो यहाँ पे विजिट कर रहा है वो किस काइंड ऑफ काइंड का जो है वो यहाँ पे टाउन है। क्योंकि यहाँ पे जो है मिडीवल पीरियड में वेरियस टाइप ऑफ TOWNS थे एंड हर टाउन जो है वो किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए फेमस हुआ करता था। ओके, तो जो टाउन है वो यहाँ पे टेंपल टाउन हो सकता है, एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर हो सकता है, कोई कमर्शियल टाउन हो सकता है या फिर जो है वो पोर्ट टाउन हो सकता है। तो ये जो कुछ नेम है जो कि पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं कि अगर कोई पर्सन मिडीवल पीरियड में किसी टाउन को जो है अगर वो विजिट करता है तो उस टाउन में उसे जो है किस तरह की चीज़ें मिल सकती हैं। Okay, and if in fact यहाँ पे कई ऐसे भी TOWNS थे जिसमें जो है कई सारे फंक्शंस आपको जो है देखने को मिल जाएँगे। मीन या तो टाउन जो है वो ओनली एक टेंपल टाउन हो सकता है, मीन अपने टेम्पल्स की वजह से जो है वो फेमस है, या फिर जो है वहाँ पे इम्पोर्टेंट ऑफिसेज हैं तो उसकी वजह से हम बोल सकते हैं कि वो कौन सा हो गया, वो आपका जो है एडमिनिस्ट्रेटिव टाउन हो गया। ओके, क्योंकि आपके जो है वहाँ पे इम्पोर्टेंट ऑफिसेज हैं। देन उसके बाद में जो है uh, वो व्यापार के लिए, कॉमर्स के लिए या फिर कमर्शियल टाउन जो है वो यहाँ पे हो सकता है, राइट, इसकी वजह से जो है वो फेमस है। या फिर जो है वहाँ पे ज़्यादा पोर्ट्स हैं, राइट, तो वो पोर्ट्स की वजह से जो है फेमस है। तो ऐसा हो सकता है कि कोई एक पर्टिकुलर टाउन जो है वो किसी एक चीज़ के लिए फेमस हो। तो कई बार ऐसा भी हो सकता है कि कोई ऐसा पर्टिकुलर टाउन जो है जिसमें आपको जो है ये सारी ही चीज़ें जो है वो कंबाइंडली देखने को मिल जाएं। Okay, so in fact many towns combined the several functions. तो हो सकता है एक टाउन में आपको जो है कई सारे टेम्पल्स भी मिल जाएं, वहाँ पे आपको जो है इम्पोर्टेंट ऑफिसेस मिल जाएं, वो कमर्शियल टाउन भी हो, वहाँ पे पोर्ट्स भी अवेलेबल हों, वहाँ पे क्राफ्ट प्रोडक्शन भी हो रहा हो। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं मिडीवल पीरियड में जो है इस टाइप के TOWNS जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, राइट। सो, सबसे पहले हम देख लेते हैं जो administrative towns कौन-कौन से थे एंड वहाँ पे जो है किस टाइप ऑफ का जो है यहाँ पे काम हुआ करता था। तो हम यहाँ पे जो थांजावुर टाउन है उसकी ही बात कर लेते हैं, जो कि चोलास की कैपिटल हुआ करता था, जो कि थाउजेंड ईयर्स एगो की बात करें तो इस टाउन से जो है एक पेरेनियल रिवर जो है वो फ्लो करती थी। पेरेनियल रिवर कौन सी होती है, जो कि पूरा साल बहती रहती है। ओके, तो जो है वो इस ब्यूटीफुल टाउन से बहती थी। तो यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट टेम्पल भी था, राजा राजेश्वर टेम्पल, जिसे जो है किंग राजा राजा ने बनाया था, जो कि चोलास के राजा थे। एंड देन उसके बाद में जो है uh, जिस आर्किटेक्ट ने इसे बनाया था, ओके, उसका नेम था कुंजारा मल्लन राजा राजा पेरुंथचन। ओके, ये उसका जो है नाम था। इस आर्किटेक्ट ने जो है इस टेम्पल को बनाया था। तो टाउन के लोग जो है इसकी भी काफ़ी ज़्यादा प्रशंसा करते थे।
एंड इस आर्किटेक्ट का जो नेम है वो टेंपल की वॉल के ऊपर भी जो है वो लिखवाया गया था। एंड इस टेंपल के अंदर जो है एक बड़ा सा शिवलिंग भी है। And beside the temple, temple के साथ जो है यहाँ पे पैलेसेस भी बने हुए हैं। एंड उन पैलेसेस में जो है कई सारे मंडप्स भी हैं। मीन मंडप्स क्या होते हैं यहाँ पे? मंडप का मतलब है हॉल। ओके, तो इन पैलेसेस में यहाँ पे बड़े-बड़े हॉल्स भी बनाए गए हैं। ऑब्वियसली ये हॉल्स क्यों बनाए जाते थे? ये पब्लिक प्लेसेस हुआ करते थे। ओके, तो यहाँ पे क्या करते थे कि किंग जो है वो अपने कोर्ट्स जो है वो इन, अ, हॉल्स में जो है वो करवाया करते थे। यहीं पे कोर्ट जो है वो हेल्ड हुआ करते थे एंड यहीं से जो है वो अपने सब ऑर्डिनेट्स को ऑर्डर्स भी इशू किया करते थे। तो इन, इस टेंपल के साथ जो है यहाँ पे पैलेसेस हुआ करते थे। ओके, एंड इस सिटी में आपको जो है आर्मी के बड़े-बड़े जो बरैक्स हैं वो भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आर्मी के लोग खड़े होते हैं। एंड इस टाउन में जो है एक मार्केट भी है बड़ी सी, जिसमें आपको ग्रेन, स्पाइसेस, क्लोथ, ज्वेलरी जो है ये सारी चीज़ें वहाँ पे, अ, बिकती हुई, अ, दिख जाएंगी। एंड वाटर सप्लाई भी यहाँ पे अवेलेबल थी, जो कि वेल्स एंड टैंक से यहाँ पे जो है वो आती थी इस टाउन में। देन उसके बाद में कुछ, अ, यहाँ पे क्राफ्ट पर्सन्स भी थे, तो वीवर्स थे यहाँ पे थांजावुर के। उनकी जो कास्ट है यहाँ पे द सलिया, सलिया जो है वो यहाँ पे वीवर्स थे। And the near by town जो है यहाँ पे वो था उरियर, वो जो है they are busy producing the cloth of for the flags that are used in the temple. Okay, तो यहाँ पे टेम्पल में कई सारे फ्लैग्स जो है वो यहाँ पे लगाए जाते थे। तो उसके लिए जो है यहाँ पे ये जो लोग हैं, जो सलिया वीवर्स हैं या फिर उरियार के जो कुछ वीवर्स हैं, वो यहाँ पे टेम्पल के, अ, फ्लैग्स के लिए जो है क्लोथ बनाने में बिजी रहते थे, राइट। या फिर किंग के लिए जो है वो फाइन कॉटन्स के कपड़े जो है वो बनाया करते थे, नोबल्स के लिए जो कपड़े बनाया करते थे, या फिर आम मासिस के लिए भी जो है वो कॉटन के कपड़े यहाँ पे बनाया करते थे, राइट। तो इससे कुछ ही दूर यहाँ पे, अ, एक स्कल्प्टर्स होते हैं। ओके, स्कल्प्टर जो यहाँ पे मूर्तियां बनाते हैं, तो स्कल्प्टर्स को जो है सतापतिस भी बोला जाता है। तो ये कौन सी थी इनकी कास्ट, ये कौन सी, अ, हम बोल स-, बोल सकते हैं, ये थी स्वामी लाई। ओके, स्वामी मलाई जो है ये यहाँ पे इनकी स्कल्प्टर्स की कास्ट थी। तो जो कि यहीं पे, अ, इसी, अ, सिटी के कुछ ही दूर यहाँ पे रहती थी। तो वो ब्रॉन्ज के आइडल्स या फिर, अ, बड़े-बड़े जो आइडल्स होते वो बनाया करते थे, या फिर बेल्स जो होती वो यहाँ पे बनाया करते थे, मेटल लैम्प्स जो होती वो यहाँ पे बनाया करते थे। तो इस एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर में आपको जो है ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पे थांजावुर जो है वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर के तौर पे जो है वो फेमस था, राइट। सो देन उसके बाद में templetowns and pilgrimage centre की अगर हम यहाँ पे बात करें तो उसका एग्जाम्पल हम ले सकते हैं थांजावुर का। Okay, so it is also an example of the temple town. तो टेम्पल टाउन जो है, अ, ये जो, अ, ऐसे TOWNS हुआ करते थे जो कि अर्बनाइजेशन को भी जो है यहाँ पे साथ साथ लेके चलते थे।
ओके, तो एक इंपॉर्टेंट पैटर्न जो होता है अर्बनाइजेशन का, that is the process by which the cities develop, right. तो ये जो templetowns यहाँ पे हुआ करते थे, इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो कुछ जो है यहाँ पे सिटीज भी डेवलप होती रहती थी। ओके, क्योंकि जो टेम्पल्स हुआ करते थे ये जो है मेन सेंटर हुआ करते थे इकोनॉमी एंड सोसाइटी का। ऑब्वियसली आपको पता ही है कि जो रूलर्स हैं वो टेम्पल्स के ऊपर काफ़ी ज़्यादा खर्चा किया करते थे, अपने जो है भगवान की तरफ डिवोशन अपनी अगर वो उन्हें दिखाना चाहते थे तो जो है वो टेम्पल्स के ऊपर काफ़ी ज़्यादा पैसा वो खर्चा करते थे। ओके, सो जो है वो टेम्पल्स को लैंड ग्रांट्स जो होती है वो भी दिया करते थे, मनी भी यहाँ पे दिया करते थे सो that कि इलेबोरेट रिचुअल्स यहाँ पे परफॉर्म हो सके एंड पिलग्रिम्स जो है उन्हें फीड किया जा सके, प्रीस्ट एंड प्रीस्ट को यहाँ पे पैसा दिया जा सके एंड फेस्टिवल्स को भी सेलिब्रेट करने के लिए वो पैसा यहाँ पे दिया करते थे। तो ऑब्वियसली जो है इकोनॉमी एंड सोसाइटी जो है वो यहाँ पे डेवलप होगी ही होगी। एंड अगर इकोनॉमी एंड सोसाइटी यहाँ पे डेवलप होगी है तो वो सिटी क्या बन जाएगी, वो एक जो है इम्पोर्टेंट सिटी बन जाएगी। ओके, एंड इवन कई ऐसे पिलग्रिम्स भी थे जो कि इन टेम्पल्स में आया करते थे एंड वो भी डोनेशंस दिया करते थे, राइट। तो अब ये जो टेम्पल अथॉरिटीज थी वो इस पैसे का क्या किया करते थे, वो जो है इस पैसे को ट्रेड में या फिर बैंकिंग में जो है वो लगा देते थे। ओके, एंड ग्रेजुअली जिसकी वजह से क्या होता है कि ये सारी चीज़ें वहाँ पे हो रही थी, तो धीरे धीरे इन टेम्पल्स के आसपास जो प्रीस्ट हैं वो अपने घर बना लेते हैं क्योंकि उन्हें टेम्पल में आना था। तो टेम्पल के कुछ वर्कर्स होते थे वो भी यहाँ पे टेम्पल में काम करते थे, वो भी अपने जो घर हैं वो यहीं पे बना लेते थे इसी टाउन में। आर्टिजन्स हो गए, TRADERS हो गए, वो भी यहीं पे आके बस जाते हैं। ओके, सो that कि वो पिलग्रिम्स की नीड्स को कैटर कर सकें। तो इस तरह से ये जो टेम्पल्स टाउन है वो भी ग्रो हो जाते हैं। Okay, then TOWNS emerged around the temples such as those of the Bhilaswamin. तो कुछ और भी एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि जो TOWNS यहाँ पे टेम्पल्स के अराउंड डेवलप हुए थे, इमर्ज हुए थे, उनमें से एक नेम है भिलासवामिन, जिसे भिलास या फिर विदिशा मध्य प्रदेश में जो लोकेटेड है। देन सोमनाथ मंदिर हो गया गुजरात में। ओके, एंड कुछ और इंपॉर्टेंट टेम्पल टाउन है कांचीपुरम एंड मदुरई तमिलनाडु में, तिरुपति जो है वो आंध्र प्रदेश में है। So these are some of the examples of temple towns. Okay, तो ये templetowns के एग्जाम्पल हैं, तो ये आप जो है इससे नोट डाउन कर सकते हो, इसके आप जो है नोट्स बना सकते हो, राइट। तो ये जो क्वेश्चन जो है वो डायरेक्टली यहाँ से पूछ सकता है यूपीएससी। सो अब पिलग्रिमेज सेंटर की बात करें तो वो भी जो है टाउनशिप्स में धीरे धीरे जो है वो डेवलप हो जाते हैं। जैसे अगर हम एग्जांपल ले पिलग्रिमेज सेंटर की, तो सबसे पहले वृंदावन हो गया, उत्तर प्रदेश में है। तिरुवन्नामलाई जो कि तमिलनाडु में है, ये जो है कुछ एग्जाम्पल्स हैं इस तरह के TOWNS के जो यहाँ पर डेवलप हुए थे। ये पिलग्रिमेज सेंटर हुआ करते थे एंड धीरे धीरे ये जो है TOWNS बन जाते हैं। तो अजमेर जो कि राजस्थान में है, it was the capital of the Chauhan kings twelfth century में। तो बाद में जाके जो है ये मुगल्स के अंडर जो है सूबा हेडक्वार्टर बन जाता है अजमेर, राइट। यहाँ पे जो है आपको आ, काफ़ी सूफी संतों की जो दरगाह है वो देखने को मिलेगी।
एंड अजमेर में ही जो है एक रिलीजियस को एग्जिस्टेंस भी आपको देखने को मिलेगा। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो कि सूफी संत हैं काफ़ी फेमस, तो जो कि ट्वेल्थ सेंचुरी में यहीं पे आके सेटल डाउन हुए थे, तो काफ़ी सारे अलग अलग धर्मों के जो लोग हैं वो उनके डिवोटी बन जाते हैं, वो उनके श्रद्धालु बन जाते हैं। एंड अजमेर के पास ही एक लेक है जिसका नेम है पुष्कर, तो which which has attracted the pilgrims from the ancient time. तो यहाँ पे भी जो पिलग्रिम्स है वो आते ही रहते हैं एंशिएंट टाइम से ही। ओके, तो ऑब्वियसली अब अगर लोग यहाँ पे आते हैं, ये कुछ रिलीजियस टाउन है, बट इस यहाँ पे भी जो लोग आते हैं, पिलग्रिम्स आते हैं, तो अगर पिलग्रिम्स आएंगे तो वहाँ पे जो कुछ और लोग हैं जो कि इस एक तरह से ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो यहाँ पे दरगाह है यहाँ पे काम करते हैं, तो वो भी यहीं पे बस जाते हैं। तो एक छोटा सा टाउन जो है, एक छोटी सी मार्केट जो होती है वो यहाँ पे बन जाती है इन पिलग्रिम्स की नीड्स को कैटर करने के लिए, राइट। सो जैसा कि आपने यहाँ पे देखा कि इस समय में आपको जो है ब्रॉन्ज, बेल मेटल जो है वो आपको देखने को मिलेगा। कई सारी ऐसी जो है आपको आइडल्स देखने को मिलेंगी जो कि ब्रॉन्ज से बनी हुई थी, क्योंकि इन templetowns में या फिर administrativetowns में या फिर अगर अगर हम बात करें इन रिलीजियस टाउन्स में जो यहाँ पे स्कल्पटर्स रहा करते थे वो ब्रॉन्ज आइडल्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा बनाया करते थे। ओके, तो ये ब्रॉन्ज या फिर बेल मेटल होता क्या है या फिर ये लॉस्ट वैक्स टेक्निक होती क्या है, थोड़ा सा उसके बारे में भी हम पहले देख लेते हैं, क्योंकि हमने देखा है कि यहाँ पे कई सारे ऐसे स्कल्पटर्स थे जो कि ब्रॉन्ज आइडल्स बनाया करते थे इन TOWNS में जो लोग रहते थे। तो थोड़ा सा यहाँ पे जो है NCERT में जो है इंफॉर्मेशन दे रखी है कि ये लॉस्ट वैक्स टेक्निक के साथ जो है ब्रॉन्ज के आइडल जो है वो किस तरह से बनाए जाते थे। तो एक्चुअल में ब्रॉन्ज क्या होता है? ब्रॉन्ज एक अलॉय होता है, एक धातु होता है जिसमें कॉपर एंड टिन आपको जो है देखने को मिल जाएगी, ये इसका मिक्सचर होता है। एंड बेल मेटल क्या होता है? It contains a greater proportion of the tin, right. जब यहाँ पे इसी ब्रॉन्ज में ही टिन की जो प्रोपोर्शन है वो ज़्यादा मिल जाए than the other kind of bronze, तो वो जो क्या बन जाता है वो बेल मेटल बन जाता है। वैसे तो ब्रॉन्ज में क्या होता है, ब्रॉन्ज जो है it is a mixture of copper and tin. Okay, कुछ अमाउंट यहाँ पे कॉपर होती है, कुछ अमाउंट यहाँ पे टिन होती है। अगर कभी यहाँ पे टिन की मात्रा जो है वो ज़्यादा कर दी जाए तो ये क्या बन जाता है, ये बेल मेटल बन जाता है। बेल मेटल जो है क्या बन जाता है, क्या मतलब है इसका कि अगर यहाँ पे टिन की मात्रा जो है आपको यहाँ आपने बढ़ा दी है तो इसका इसमें से जो साउंड है, अगर आप इसे जो है स्ट्राइक करेंगे तो इसमें से जो साउंड जो आएगा वो बेल के जैसे आएगा। ओके, इसकी जो है बेल लाइक साउंड होती है, that is why जो है इसे फिर बेल मेटल बोल दिया जाता है अगर टिन का प्रोपोर्शन जो है वो यहाँ पे ज़्यादा कर दिया जाता है तो, राइट।
सो चोलास के जो ब्रॉन्ज स्टैचूज बनाए गए थे उसे जो है लॉस्ट वैक्स टेक्निक के साथ बनाया गया था। ये लॉस्ट वैक्स टेक्निक के बारे में जो है काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस जो है पूछे गए हैं यूपीएससी में, मेंस में भी पूछे गए हैं, राइट। एंड इवन जो है इसी इंटरव्यू में भी पूछ लिया जाता है। तो देख लेते हैं ये लॉस्ट वैक्स टेक्निक है क्या। सबसे क्या, पहले क्या होता है कि वैक्स के साथ एक इमेज बना ली जाती है। जिस तरह की इमेज हमें बनानी है वो वैक्स के साथ बना ली जाती है एंड इस वैक्स वाली इमेज के ऊपर जो है मिट्टी लगा दी जाती है, क्ले के साथ इसे कवर कर दिया जाता है, गीली मिट्टी होती है, फिर उसे, उसे जो है सूखने के लिए रख दिया जाता है। जब वो सूख जाती है तो इसे जो है हीट अप किया जाता है। ओके, तो इस ये जो मिट्टी वाली जो क्ले होती है, जो मिट्टी वाली जो एक तरह से इमेज होती है, इसे जो है फिर हीट अप किया जाता है। तो इसके नीचे एक होल बना होता है, राइट। जब ये हीट करेंगे तो ऑब्वियसली जो वैक्स है इसके अंदर वो पिघलेगी, तो वो पिघल क्या हो क्या होता है, वो नीचे वो जो होल बनाया होता है वहाँ से जो है वो बाहर आ जाती है एंड ओनली जो है क्ले वाली ही इमेज हमारे पास रह जाती है एंड जो वैक्स होती है वो बाहर आ जाती है। ओके, तो अब जो है उसी होल से एक मोल्टन मेटल होता है, जो पिघला हुआ मेटल होता है ब्रोंज का, वो जो है उसके अंदर डाल, डाल दिया जाता है। अब इस मेटल को जो है ठंडा होने के लिए रख दिया जाता है। जब वो सॉलिडिफाई हो जाता है, पक्का हो जाता है, तो ऊपर वाला क्ले का जो कवर है उसे केयरफुली रिमूव कर दिया जाता है एंड then इस इमेज को अच्छे से क्लीन किया जाता है एंड पॉलिश किया जाता है एंड फिर जो है ब्रॉन्ज के साथ जो है सिमिलर टाइप की जो इमेज है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाती है। ओके, इसे हम जो है लॉस्ट वैक्स टेक्निक बोल देते हैं कि पहले वैक्स की इमेज होती है, बाद में जो है उसे पिघला के उसे जो है लॉस्ट कर दिया जाता है, राइट। एंड उसकी जगह पे क्या कर दिया जाता है, उसकी जगह पे जो है ब्रॉन्ज मेटल जो होता है, जबकि उसे जो है पिघलाया होता है वो भर दिया जाता है, राइट। सो इसके साथ साथ जो है एक कई सारे जो है स्मॉल TOWNS का एक नेटवर्क जो होता है वो भी यहाँ पे बन जाता है मिडिवल पीरियड में, वो भी आप देख सकते हो। So from the eighth century onward subcontinent was dotted with the several small towns, right. तो एट सेंचुरी से आपको जो है कई सारे छोटे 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 जो TOWNS होते हैं वो देखने को मिल जाएँगे। तो एक समय में ये जो TOWNS जो यहाँ पे नए इमर्ज हुए थे, ये एक समय में जो है ये बड़े विलेजेस हुआ करते थे, राइट। तो इन विलेजेस में हो सकता है कि मंडपिका हो। मंडपिका क्या होती है? एक मंडी होती है, ओके। तो इस एरिया से जो नियर बाय विलेजर्स होते हैं वो चीज़ को, चीज़ों को आके खरीदते हैं या फिर बेचते हैं। तो ये जो है इम्पोर्टेंट बन जाती है लोगों के लिए। एंड धीरे धीरे जो बड़े विलेजेस हैं जहाँ पे मंडियाँ हुआ करती थी वो जो क्या बन जाते हैं, वो छोटे TOWNS बन जाते हैं, ओके।
कस्बे बन जाते हैं ये। तो इसमें जो है इस तरह के TOWNS में जो है मार्केट स्ट्रीट्स जो होती हैं वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी, जिसे हम जो है हाट बोलते हैं। Okay, it was lined with the shops. तो यहाँ पे जो है मार्केट स्ट्रीट्स में जो है अलग-अलग तरह की शॉप्स होती हैं and different, uh, kind of artisans भी आपको देखने को मिल जाएंगे। आर्टिजन्स भी यहाँ पे जो है सड़कों के ऊपर बैठे होते हैं इस तरह के TOWNS में, जैसे कि पोर्टर्स हो गए, राइट, ऑयल प्रेसर्स हो गए, शुगर मेकर्स हो गए, टॉडी मेकर्स, स्मिथ या फिर स्टोन मैसन्स हो गए, वो भी यहाँ पे बैठे होते थे। एंड वाइल सम TRADERS जो हैं, जो व्यापारी है वो इसी टाउन में रहते थे, तो अदर जो, अदर जो TRADERS हैं वो टाउन टू टाउन यहाँ पे ट्रैवल भी किया करते थे। ये जो व्यापारी है या तो इसी स्ट्रीट्स पे बैठ के ही चीज़ों को बेचा करते थे या फिर जो है वो टाउन टू टाउन जो है वो ट्रैवल भी किया करते थे। Okay, so many came from, uh, from far and near to these town to buy the local articles and sell the products of distant places like horses, salt. तो लोग जो है आसपास के गांव से जो है इस टाउन में आया करते थे लोकल आर्टिकल्स को खरीदने के लिए भी या फिर अपने कुछ प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए भी, जैसे कि घोड़े हो गए, सॉल्ट, कैम्फर, सैफरन हो गया, स्पाइसेस हो गए, जैसे कि पेपर हो गया, राइट, इन चीज़ों को जो है वो बेचने के लिए भी यहाँ पे आया करते थे। ओके, तो इसी की वजह से ये जो एक समय में बड़े विलेज हुआ करते थे, ये जो है लार्ज विलेजेस हुआ करते थे, तो उन विलेजेस में जो है ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो धीरे-धीरे जो है ये कन्वर्ट हो जाते हैं टू दी स्मॉलर TOWNS, तो ये कस्बे बन जाते हैं। ओके, तो यूजुअली जो सामंताज होते हैं, अ, जिन्हें जो है बाद में ज़मींदार बना दिया गया था, तो वो भी जो है एक बड़े-बड़े पैलेसेस यहाँ पे बनाने स्टार्ट कर देते हैं, अ, इन TOWNS में या फिर इन TOWNS के आसपास। एंड वो क्या करते हैं, क्योंकि उन्हें पता था कि ये जो है इम्पोर्टेंट TOWNS है, यहाँ पे आपको जो है, अ, काफ़ी बड़ी मार्केट देखने को मिल जाएगी, तो ऑब्वियसली यहाँ पे TRADERS आएंगे ही आएंगे। तो ये जो ज़मींदार क्या करते हैं वो यहीं पे रहना स्टार्ट कर देते हैं। एंड जो भी TRADERS यहाँ पे आया करते थे, जो आर्टिजन्स या फिर, अ, जो, अ, ट्रेडर या फिर आर्टिजन्स यहाँ पे आया करते थे, उनके ऊपर जो है ये टैक्सेस लगाया करते थे। ओके, तो क्या होता है जिसकी वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा रिच हो जाते हैं। एंड ये जो राइट्स होते हैं इनके टैक्स लगाने के, वो जो है इंस्क्रिप्शंस में भी रिकॉर्ड किए गए हैं, जो कि अभी तक भी सर्वाइव्ड हैं। ओके, सो अभी हमने यहाँ पे देखा कि TRADERS भी थे, यहाँ पे TRADERS आते थे, तो TRADERS भी आपको जो है इन, अ, TOWNS में देखने को मिलेंगे। तो TRADERS भी कई टाइप के हुआ करते थे, कई तो जो है लार्ज लेवल के TRADERS थे, तो कई यहाँ पे स्मॉल लेवल के TRADERS हुआ करते थे। ओके, सो, अ, इसमें जो सबसे पहले हम बोल सकते हैं पहले बंजारास थे, राइट। तो सेवरल TRADERS, uh, स्पेशली हॉर्स TRADERS, वो भी यहाँ पे आया करते थे। तो इन्होंने क्या किया था कि अपनी एसोसिएशंस बनाई हुई थी, तो इस एसोसिएशन का एक हेडमैन हुआ करता था जो कि, अ, अपने वॉरियर्स के साथ जो है वो नेगोशिएट किया करता था, जो कि यहाँ पे हॉर्सेस को खरीदा करते थे, राइट। एंड ये जो TRADERS थे उन्हें जो है कई सारे किंगडम्स एंड फॉरेस्ट में से जो है पास होना पड़ता था, गुजर के जाना पड़ता था।
सो दे यूजली वो क्या करते थे, ये जो व्यापारी हैं वो क्या करते थे, वो जो है कारवांस में, राइट, ये जो है ग्रुप हुआ करते थे पूरे TRADERS का, तो उसे हम जो है कारवां बोल देते हैं। तो उसमें वो ट्रेवल किया करते थे इकट्ठे होके। एंड इवन जो है इन्होंने अपने गिल्ड्स भी बनाए हुए थे। गिल्ड्स हम बोल सकते हैं कि एसोसिएशंस ही होती हैं, ओके। तो इन TRADERS की जो एसोसिएशंस होती हैं उन्हें गिल्ड्स ही बोलते हैं। अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इन्होंने जो है गिल्ड्स भी बनाए हुए थे। And there were several such guilds in the South India from the 8th century onwards. 8th century से जो है आपको इस तरह के कई सारे गिल्ड्स देखने को मिलेंगे। तो सबसे फेमस जो गिल्ड्स थे वो थे Manigramam and the Nagdesi, right. And, uh, इस तरह के जो है गिल्ड्स क्या करते थे, वो पेनिनसुला में भी जो है वो व्यापार किया करते थे, South East Asia and even China में भी जो है वो यहाँ पे व्यापार किया करते थे। सो ये जो आप देख रहे हो, ये जो ग्रीन वाला एरिया है, this one is a peninsular India, okay. जो पार्ट यहाँ पे थ्री साइड से वाटर से घिरा होता है that is known as a peninsula. I hope आपको जो है इसके बारे में पता ही होगा। तो ये जो, ये जो पार्ट है, जैसे कि इस तरफ अरेबियन सी है, बे ऑफ बंगाल है, इधर भी आपका यहाँ पे जो है वाटर है, तो इस तरह से इधर भी वाटर है, इधर भी वाटर है, इधर भी वाटर है। जो पार्ट यहाँ पे तीन साइड से पानी से घिरा होता है that is known as a peninsula. तो यहाँ पे जो है वो व्यापार किया करते थे, यहाँ पे ट्रेड किया करते थे। And this one is your China यहाँ पे, and this one is your South East Asia. तो इन, इन कंट्रीज में आके जो है वो यहाँ पे व्यापार किया करते थे, राइट। सो, uh, यहाँ पे कुछ और भी कम्युनिटीज थी इन TRADERS की, जैसे कि चेटियार्स हो गए, मारवाड़ी ओसवाल्स हो गए, ओके। तो ये भी एक तरह से, uh, मेन ट्रेडिंग ग्रुप्स बन जाते हैं कंट्री के। देन गुजराती TRADERS थे, इसमें हिंदू बानियाज एंड मुस्लिम बोहराज आ जाते हैं। तो वो जो है रेड सी पोर्ट्स जो हैं, Persian Gulf, East Africa, South East Asia and China में व्यापार किया करते थे। तो कई सारे जो टेक्सटाइल्स होते हैं, स्पाइसेस होते हैं, वो इन पोर्ट्स में बेचा करते थे, इसका व्यापार वो किया करते थे। एंड इसके बदले में गोल्ड एंड आइवरी जो है वो अफ्रीका से हमारे इंडिया में लाया करते थे, okay. And then Chinese blue pottery, silver जो है ये चीज़ें वो South East Asia and China से यहाँ पे लाया करते थे, ओके। तो इस तरह से जो है कई सारे TRADERS भी, अ, मिडीवल पीरियड में आपको देखने को मिलेंगे। कई यहाँ पे बड़े TRADERS थे, कई यहाँ पे स्मॉल TRADERS थे। तो इनमें से हम बंजारास का भी नाम ले सकते हैं, वो भी TRADERS थे। तो यहाँ पे हॉर्स TRADERS भी थे जो जिन्होंने अपनी एसोसिएशंस बनाई हुई थी, राइट। देन उसके बाद में ये जो TRADERS थे, आ, हम बोल सकते हैं कि वो क्या करते थे, वो कारवांस में गुजरा करते थे। कारवांस में क्या होते हैं, ग्रुप्स होते हैं इन TRADERS के। तो वो जब कभी भी एक टाउन से दूसरे टाउन में जाया करते थे वो कारवांस में ही गुजरा करते थे, राइट। तो उन्होंने कई सारे गिल्ड्स जो होते वो यहाँ पे बनाए, बनाए हुए थे। गिल्ड्स का क्या काम होता है, वो भी एक तरह के एसोसिएशंस ही होती हैं, राइट। एसोसिएशंस ही होती हैं जो कि अपने इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए या फिर TRADERS की ग्रीवेंसेस को सुनने के लिए बनाए होते हैं। तो देन उसके बाद में चेटियार्स एंड मारवाड़ी ओसवाल्स हो गए, ये भी कुछ कम्युनिटीज थी।
गुजराती TRADERS आ जाते हैं, हिंदू बानियाज एंड मुस्लिम बोहरास, तो ये भी अलग अलग एरियाज में जो है वो व्यापार किया करते थे। तो ये जो TRADERS की हम कम्युनिटीज़ की बात कर रहे हैं, जैसे कि छेतियार्स, मारवाड़ी ओसवाल्स, हिंदू बानियाज, मुस्लिम बोहरास, तो ये चीज़ें जो है आपको यहाँ पे याद रखनी है। ये क्वेश्चंस जो है यहाँ पे पूछे जाते हैं, ये कौन-कौन से एरियाज में व्यापार किया करते थे। ओके, सो वेस्ट कोस्ट की अगर हम यहाँ पे बात करें, वेस्ट कोस्ट जो कि गुजरात के आसपास का जो एरिया है उसकी तरफ ही अगर बात करें तो वहाँ पे आपको जो है कई सारे TRADERS देखने को मिल जाएँगे। Arabs, Persian, Chinese, Jewish and Syrian Christian TRADERS जो है वो यहाँ पे भारत में आया करते थे मिडीवल पीरियड में। एंड इंडियन स्पाइसेस एंड जो क्लोथ है उसकी काफ़ी ज़्यादा मांग यहाँ पे हुआ करती थी रेड सी पोर्ट्स में। It were purchased by the Italian TRADERS. तो इटालियन TRADERS जो है वो इन चीज़ों को खरीदा करते थे। इंडिया के मसाले हो गए, कपड़ा हो गया यहाँ के, एंड इवेंचुअली जो है ये यूरोपियन मार्केट्स में जो है जाके वो बेचा करते थे काफ़ी ज़्यादा हाई प्रॉफिट पे। यहाँ से जो है इन चीज़ों को काफ़ी सस्ते में खरीद लेते थे, वहाँ पे जाके इन्हें जो है महँगे रेट पे बेचा करते थे, राइट। तो हमारे जो इंडिया का क्लाइमेट है वो ट्रॉपिकल क्लाइमेट है। यहाँ पे आपको जो है वेरियस टाइप ऑफ स्पाइसेस देखने को मिलेंगे। पेपर हो गया, सिनेमन हो गया, नटमेग, ड्राई जिंजर हो गया। तो ये जो है यूरोपियन कुकिंग में जो है एक इंपॉर्टेंट पार्ट था। दैट इज वाई जो है इन स्पाइसेस की, इंडियन स्पाइसेस की जो है काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहती है। एंड इवन इंडिया का जो कॉटन क्लॉथ है वो भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव था, तो इसकी भी जो है काफ़ी डिमांड वहाँ पे रहती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो यूरोपियन TRADERS है वो हमारे भारत में ज़्यादा आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो जो यूरोपियन TRADERS हैं वो मिडीवल पीरियड में ही हमारे भारत में जो है आना स्टार्ट हो गए थे। तो देन धीरे धीरे जो है इन लोगों ने, जैसे कि ईस्ट इंडिया कंपनी होगी, उन्होंने हमारे इंडिया के ऊपर ही जो है वो कब्जा कर लिया था। तो इस तरह से ब्रिटिशर्स हमारे भारत में पहुँचे थे, राइट। सो नेक्स्ट क्राफ्ट्स की बात कर लें तो बिदार एरिया जो है वहाँ के जो क्राफ्ट पर्सन्स थे वो काफ़ी ज़्यादा फेमस थे अपने इनले वर्क के लिए। So this is the inlay work of the Bidar. तो कॉपर एंड सिल्वर के ऊपर जो है वो इस तरह का वर्क किया करते थे, जिससे हम जो है बिदरी बोल सकते हैं। तो ये आप पिक्चर देख सकते हो, this is a example of the Bidri work. Okay, then उसके बाद में जो है पंचालाज एंड विश्वकर्मा कम्युनिटी जो थी, वो कौन-कौन से काम किया करते थे? गोल्ड स्मिथ थे, ब्रॉन्ज स्मिथ थे, ब्लैक स्मिथ थे, मैसन्स थे, कारपेंटर्स थे। ओके, वो टेम्पल्स में जो है ज़्यादा काम किया करते थे ये जो सारे लोग थे, Panchalas and Vishwakarma community. And even palaces की कंस्ट्रक्शन में भी जो है इनका इंपॉर्टेंट रोल हुआ करता था। बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाते थे, टैंक्स एंड रिजर्वर्स भी जो है ये बनाया करते थे। देन उसके बाद में वीवर्स की बात कर ले, सालियार एंड कायकोलार्स हो गए, तो ये भी प्रॉस्पेरस कम्युनिटीज थी, तो ये भी जो है टेम्पल्स को काफ़ी ज़्यादा डोनेशंस भी दिया करते थे, राइट। तो क्लॉथ मेकिंग की अगर हम बात कर ले, उसमें कॉटन को क्लीन करना, देन उसे स्पिन करना, डाई करना, राइट। तो ये स्पेशलाइज्ड काम हो जाते हैं एंड ये इंडिपेंडेंट क्राफ्ट हो जाते हैं धीरे धीरे कि कॉटन को क्लीन करने का काम भी जो कुछ पर्टिकुलर कम्युनिटी ही किया करती थी, उसे स्पिन करने का जो काम है वो कोई पर्टिकुलर कम्युनिटी ही किया करती थी, उसे डाई करने का जो काम है वो भी कोई पर्टिकुलर कम्युनिटी ही किया करती थी। ओके, तो इस तरह से ये जो वीवर्स है उनकी कम्युनिटी कौन कौन सी है, Saliyar and Kaikolars. Then gold smith, bronze smith या जो कि टेम्पल्स में काम किया करते थे उनकी कम्युनिटीज कौन सी हैं, Panchalas and the Vishwakarma community. Okay, so will continue with the same chapter, chapter number 6 के साथ ही हम यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। सो, अगर आपको मेरा कोर्स पसंद आया तो इसे शेयर करना ना भूलें and don't forget to subscribe my channel and don't forget to press the bell icon so that you can get the notification whenever I upload a new video, right? So thank you so much. Have a nice day. Bye bye.